तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप लोगों को सिखाने वाला हूं कि अपना फोटो का बैकग्राउंड को एक क्लिक में चेंज कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोग डाटा ऑन करके आप लोग प्ले स्टोर में आ जाएंगे। प्ले स्टोर में आ जाने के बाद यहां पर आप लोगों को सर्च कर लेना है। देख सकते हैं photoleap ये वाला आप लोगों को एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है। मैंने ऑलरेडी यहाँ पर करके रखा हुआ हूँ, तो आप लोग देख लीजिए इसका लोगो इस तरह का रहेगा इंटरफेस। इसको मैं ओपन कर लेता हूं, तो आप लोग भी इस तरह से ओपन कर लीजिएगा। ओपन कर लेने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन दिखेगा, देख सकते हैं ऊपर में भी और नीचे में भी, लेकिन आप लोगों को कहीं कुछ नहीं करना है। ऊपर में देख सकते हैं एक ऑप्शन दिखा रहा है एडिट फोटो वाला, इसमें आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कर लीजिएगा तो यहाँ पर आप लोगों का गैलरी खुल जाएगा। गैलरी खुल जाएगा तो यहाँ से आप लोग जिस फोटो को एडिट करना चाहते हैं उस फोटो को सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे सेलेक्ट कर लीजिएगा इस तरह से यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर इस तरह से ऐड देखने को मिलेगा, इसको आप लोगों को क्रॉस कर देना, ऊपर में देख सकते हैं हटा दीजिएगा। तो इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा photoleap का, देख सकते हैं। ठीक है, ये ओरिजिनल फोटो है। इसका बैकग्राउंड एक क्लिक में आप लोगों को चेंज करके दिखाऊंगा। तो किस तरह से करूंगा, नीचे में देख सकते हैं बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर, देख सकते हैं। ठीक है, तो आप लोगों को एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा ए आई बैकग्राउंड, यहाँ पर देख सकते हैं गाइज। ठीक है, तो ए आई बैकग्राउंड वाला में आप लोगों को एक बार क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर लीजिएगा यहाँ पर इस तरह से स्कैनिंग जैसे होगा और यहाँ पर ऑटोमेटिक यहाँ पर देख सकते हैं बैकग्राउंड लग जाएगा और पता भी नहीं चल रहेगा चेंज किया है कि नहीं किया है। ठीक है, इस तरह से मान लीजिए ये वाला आप लोगों को पसंद नहीं आ रहा तो इसमें और एक बार क्लिक कर दीजिए तो फिर चेंज हो जाएगा। इस तरह से आप लोग इसमें दबाते जाएंगे तो चेंज होते जाएगा। जो आप लोगों को अच्छा लगता है उसको आप लोग डाउनलोडिंग कर लीजिएगा, ठीक है, सेव कर लीजिएगा। तो किस तरह से करेंगे मैं आप लोगों को पूरा बताता हूँ। तो इस तरह से जैसे जैसे आप लोग क्लिक करते जाएंगे आप लोगों का चेंज होते जाएगा। मान लीजिए ये वाला आप लोगों का इस तरह का पसंद नहीं आ रहा, अपना पसंद का लगाना होगा, तो उसके लिए यहाँ पर कस्टम में आप लोगों को क्लिक करना है और नीचे में कस्टम वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इसमें भी क्लिक करना है। और यहाँ पर आप लोग किस साइज के, आप लोग किस टाइप का आप लोग बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं उस टाइप का आप लोगों को यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सनलाइट, इस तरह से इस टाइप का मैं यहाँ पर लिखता हूँ और इसी तरह से यहाँ पर बैकग्राउंड लग जाएगा। तो आप लोग भी इस तरह से लिखिएगा, जैसे बैकग्राउंड चाहिए उस तरह का लिखिएगा तो यहाँ पर आ जाएगा। मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ सनलाइट ट्री बुक है, ठीक है, इस तरह से लिखा और उसके बाद ऊपर में नेक्स्ट वाला ऑप्शन, इसमें मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे क्लिक कर देता हूँ तो इस तरह से थोड़ा सा स्कैनिंग लेगा और उसके बाद देख सकते हैं जादू हो जाता है इस तरह से। ठीक है, देख सकते हैं लग गया, पता भी नहीं चल रहा। ठीक है, इस तरह से ये वाला पसंद नहीं आ रहा तो नीचे देख सकते हैं यहाँ पर कस्टम वन में आप फिर से और एक बार क्लिक कर दीजिएगा तो फिर चेंज हो जाएगा। इस तरह से आप लोग चेंज करते जाएंगे, जितना बार चेंज करेंगे अलग अलग बैकग्राउंड यहाँ पर लगते जाएगा। जो आप लोगों को पसंद आता है उसको आप लोगों को सेव करना है। ठीक है, इस तरह से देख लीजिए। तो गाइस जैसे जैसे आप लोग चेंज करते जाएंगे, यहाँ पर नीचे में क्लिक करते जाएंगे, इस तरह से चेंज होते जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर आप लोगों को करके दिखा दे रहा हूँ, तो आप लोग भी इस तरह से करते जाइएगा। जैसे मैं यहाँ पर दूसरा फिर से टाइपिंग करूँगा कस्टम में लिख के पसंद नहीं आ रहा वाला तो यहाँ पर मैं बुके लिखूंगा और सर्च कर दूंगा, यानी नेक्स्ट कर दूंगा। तो देख सकते हैं बुके वाला इफेक्ट यहाँ पर लग जाएगा। उसके बाद ये भी अगर पसंद नहीं आ रहा तो फिर नीचे में आप लोगों को क्लिक करना है इसमें, तो बदली होते जाएगा। जो आप लोगों को पसंद आता है देख सकते हैं पूरा ओरिजिनल रियलिटी जैसे लग रहा, पता भी नहीं चल रहा, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग क्लिक करते जाएंगे तो चेंज होते जाएगा। मान लीजिए मुझे ये वाला पसंद आ रहा है, ठीक है, इसको अभी सेव करना है तो यहाँ पर क्लिक कीजिएगा राइट में। राइट में क्लिक करने के बाद देख सकते हैं पूरा डिटेल्स एकदम पूरा अच्छा लग रहा है, पता भी नहीं चल रहा, पूरा मस्त यहाँ पर एडिटिंग हो गया बैकग्राउंड लग के। उसके बाद ऊपर में सेव कर दीजिएगा। सेव कर देने के बाद फिर से आप लोग देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों को गैलरी में दिखा देता हूँ, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, ही मेन खेल है अभी, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं सेव तो हो गया, लेकिन यहाँ पर आप लोगों का देख सकते हैं फोटो भी अच्छा आ रहा है और नीचे में देख सकते हैं वाटर मार्क आ गया, ठीक है। तो इसको अभी आप लोगों को हटाना है एक क्लिक में। तो किस तरह से हटाएंगे ये भी बहुत ही आसान है। इसमें इसको आप लोगों को शेयर कर लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं पिक्स आर्ट में आप लोगों को शेयर कर लेना है। पिक्स आर्ट में जैसे शेयर कर लीजिएगा तो यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आ जाने के बाद नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा रिमूव वाला, देख सकते हैं रिमूव वाला ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा और ये वाला पेंसिल का साइज है इस तरह से बढ़ा लीजिएगा, छोटा कर लीजिएगा और इस तरह से आप लोगों को यहाँ पर ढक देना है, ब्रश कर देना है, ठीक है। ब्रश कर दीजिएगा पूरा और नीचे में देख सकते हैं रिमूव वाला एक ऑप्शन दिखेगा, आप लोगों को इसमें क्लिक कर देना है। तो आप लोगों का यहाँ पर वाटर मार्क रिमूव हो जाएगा। देखिए एक क्लिक में रिमूव हो गया, पता भी नहीं चल रहा, देख सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर देख सकते हैं राइट चिन्ह में क्लिक कर लेना ऊपर में और यहाँ पर सेव वाला ऑप्शन में क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कर लीजिएगा तो एक गैलरी में सेव हो गया है, ठीक है। चलिए आप लोगों को दिखा देते हैं अभी गैलरी में किस तरह से सेव हुआ। देख सकते हैं वाटर मार्क वाला है और ये वाटर मार्क हट गया है, देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।